अजय नमस्कार दोस्तो मेरे नाम है अपनी स्वागत है आपका हमारे इस यूटिब चैनल पर दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत तीक अमाल की application के बारे में बताने आ ला हूँ जहाँ पर दुस्तो इस application को आप यह अपने mobile phone के अंदर install करते हैं तो आपका जो mobile phone ह वो काफी अदा खुबसूरत दिखने लगेगा काफी अदा स्मार्ट दिखेगा तो दोस्तो मैं आपको क्या बताने की कोसिस कर रहा हूँ तो चलिए आपको मैं यहाँ पर एक डेमो दिखा दिता हूँ तो दोस्तो जैसा कि आप अभी यहाँ पर मेरा मुबाइल फोन देख पा रहे हैं तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर मेरे मुबाइल फोन के बॉर्डर पे इस तरीके की LED यहाँ पर बिलिंक कर रही है तो इस तरीके का दोस्तो आप अपने मुबाइल फोन के अंदर LED लगा सकते हैं जो कि दोस्तो ये रात के टाइम में देखने में काफी अच्छा लगता है तो इस तरीके से दोस्तो आप अपने मुबाइल फोन को काफी अदर खुबसूरत बना सकते हैं स्मार्ट बना सकते हैं तो दोस्तो यदि आप भी चाहते हैं अपने मुबाइल फोन के अंदर इस तरीकी की LED लगाना तो वो आप किस तरीके से लगा सकते हैं कौन सी है यह अप्लिकेशन तो सारा कुछ इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कर लिजे इससे क्या होगा जब भी कोई नई वीडियो आएगी तो वो आप exact उसी टाइम पे सबसे पहले देख पाएंगे तो दोस्तो बेना टाइम को वेस्ट करें चलिए लसे वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं तो इसके लिए दोस्तो आपको आपका जो mobile phone उसके अंदर आपको एक application download करने की ज़रुत पड़ेगी तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि कौनसी है वो application तो दोस्तो जैसा कि आप अभी यहाँ पर मेरे mobile phone पे देख पा रहे होंगे कि यह है वो application तो पहले मैं इस application का आपको use बता देता हूँ इसमें क्या क्या setting करनी होती है यह बता देता हूँ इसके बाद में मैं आपको बता हूँगा कैसे और कहा से इस application को आप भी अपने mobile phone पे download कर पाएंगे तो दोस्तो जब आप इस application को पहली बार इस तरह से open करेंगे तो यह जो application है आपसे कुछ permission allow करने बुलेगी तो आपको उन permission को allow करना है इसके बाद आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरह से page आ जाएगा देख सकते हैं activate लिखा हुआ है तो इस तरह से आपको activate करना है जैसे ही आप इसे activate करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरह से open हो जाएगा यह set wallpaper लिखा है तो set wallpaper पर आपको इस तरह से touch कर देना है जैसे ही आप इहाँ पर touch करेंगे तो यह देख सकते है animation speed तो आपके mobile phone पर यह animation speed होगी वो कुछ इस तरह से बिलकुल कम होगी तो आपके यहाँ पर इसको बढ़ाकर इस तरह से full कर देना है इसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर नीचे की तरब में आपको िनोच का ओप्षन मिल जाता है तो इस तरह से यह on होता है तो आपको इस तरह से off कर देना है तो इस तरीके से आपका यदि normal phone है मेरी तरह तो आप यहाँ पर इस तरीके से इसको set कर सकते हैं इस तरीके से यहाँ पर इस application का आप यूज कर सकते हैं जो कि देखने में काफी बढ़ीयां लगता है काफी अधा खूबसूरत लगता है तो चले दोस्तो आप मैं बता देता हूँ किस तरीके से इस application को आप अपने mobile phone पर download कर पाएंगे तो इसके लिए दोस्तो फिलहाल आप यह जो वीडियो देख रहे हैं वीडियो को नीचे description में मैंने इस application का downloading link दे दिया है तो वीडियो के नीचे description से आप इस application को अपने mobile phone पर direct download कर पाएंगे दोस्तो आप में से कुछ लोग यह पूछता है वीडियो का description क्या होता है कहां पर होता है तो दोस्तो वीडियो का description यह कहलाता है यह होता है यह जो नाम लिखा हुआ था वीडियो का title नाम पर इस तरह से touch करना है नीचे की तरफ में आना है यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिलेगा download app नीले color से एक link दी होई होगी तो जैसे ही आप इस नीले color की link पर touch करेंगे तो यह जो application अभी मैंने आपको बताई इसको आप अपने mobile phone पर direct download कर पाएंगे तो उमेद करता हूँ दोस्तों यह video आपको पसंद आया होगा दोस्तों यह video पसंद आया हो तो वीडियो के नीचे like button होता है दबा कर वीडियो को like कर दीजिये अपने दोस्तों के सांथ यहाँ से इसको share कर दीजिये और दोस्तों यदि अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन होता है दबा कर चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे साथ में इस बैल आइकन को घंटी वाले बटन को जरू से दबा दीजे और और नाटिफिकेशन को भी आउन कर लिजे तो दोस्तों फिलाल के लिए अभी इतना ही मिलते हैं लिए वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जयमाता दी